गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आज के लिए कुछ अच्छी खबर पहले ले लेते हैं। वैसे तो मार्केट में जो चल रहा है वो सब आपको पता ही है, नेगेटिव नेगेटिव और नेगेटिव, लेकिन आज आपके लिए शुरुआत थोड़ी सी अच्छी खबर से करते हैं और वो है House Republicans introduce bill to restructure SEC and remove chairman Gensler, यानी कि विलन gery gensler जो crypto का विलन है एक तरह से, कि इसको जो है Fire किया जाए, यानी इसको हटाया जाए। और ये रिपब्लिकन्स ने देखिए बिल पेश कर दिया है, यानी अभी तक सिर्फ मुंह जबानी चल रहा था, वो अब कहीं ना कहीं रिटर्न में भी आ गया है और अब इस पर चर्चा होगी, बिल पास होगा। अगर बिल पास हो गया तो सब gery gensler की छुट्टी हो जाएगी SEC से। देखिए Gensler की छुट्टी होना बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि आप जो crypto में अभी देख रहे हैं ये केवल और केवल Gensler का किया हुआ है सब। देखिए गवर्नमेंट भी कहीं ना कहीं शामिल है पीछे से, आप ये कहोगे गवर्नमेंट शामिल नहीं है, लेकिन क्या है गवर्नमेंट जो है Gensler के कंधे पे वो कहते हैं बंदूक रख के एक तरह से गोली चला रही है। लेकिन जो भी है, अगर Gensler हटेगा, अब जो भी एक तरह से नया स्ट्रक्चर बनेगा SEC का, उसमें फिर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो पॉजिटिविटी आएगी। तो फिलहाल जो है crypto के लिए अच्छा ये होगा कि Gensler की छुट्टी हो जाए। US capital market must be protected, tyrannical chairman including the current one. That's why I am introducing legislation to fix the ongoing abuse of power and ensure protection that it is the best interest of the market for year to come. It's time for real reform and a fire Gary Gensler as a chair of the SEC. यानी कुल मिला के वारेन एंडरसन ने ये बिल जो है एक तरह से पेश किया है कि साहब इनको यहाँ से Fire किया जाए और अभी एक अच्छा टाइम है जब हम उसको SEC को एक तरह से रिस्ट्रक्चर करें, जिससे कि आगे जो है ये डिजिटल चीज़ों को बचाया जा सके। क्योंकि ये हो क्या रहा है, ये केवल मनमानी हो रही है और ये मनमानी जो है gery gensler कर रहे हैं। तो अब कुल मिला के अगर देखा जाए तो लगता है कि gery gensler की छुट्टी हो जाएगी और अगर चेयरमैन पद से gery gensler की छुट्टी होती है तो कहीं ना कहीं crypto के लिए, पूरी दुनिया के लिए अच्छा होगा, crypto समुदाय के लिए। तो देखते हैं क्या होता है, लेकिन फिलहाल तो ये बिल आया है और बाकायदा भाई अब कानूनी रूप से आया है, तो आगे क्या होगा, क्योंकि पूरा पूरा ये एक तरह से रिस्ट्रक्चर करने की बात कर रहे हैं SEC का। यहाँ पर देखिए जेपी मॉर्गन, ये भी एक बहुत बड़ा बैंक है अमेरिका का, उसने जो है क्लियर बोला है crypto exchange may be forced to register with SEC, यानी एक तरह से फोर्सली यानी कि ज़बरदस्ती की जा रही है कि जो है SEC के साथ आप जो है एक तरह से रजिस्ट्रेशन करें। SEC selling tokens of several blockchain securities could also benefit Ethereum strength said. अब यहाँ होगा क्या, हो ये रहा है कि अगर आप इस तरीके से ब्लॉकचेन्स को या और जो टोकन्स या कॉइन्स हैं उनको आप सिक्योरिटी घोषित करेंगे तो यहाँ देखिए अभी तक BTC इथेरियम जो है आपके उस सिक्योरिटीज़ में नहीं है। भाई गैरी Gensler ने उसको अभी लिस्ट में शामिल नहीं किया है। तो कहीं ना कहीं लोगों का रुझान देखिए इन टोकन्स या कॉइन से निकल के जो है किसमें जाएगा, BTC और इथेरियम में। तो कहीं ना कहीं इथेरियम जो है और मजबूत होगा। तो ये क्या, ये फोर्सली हो रहा है, कहीं ना कहीं gery gensler का अपना कोई निजी स्वार्थ है। यानी कुल मिला के ये माना जा रहा है सबका अटैक जो अब हो रहा है वो gery gensler पर हो रहा है कि भाई ये जो है ना अपने स्वार्थ के लिए ऐसा कर रहे हैं। JP Morgan says Ethereum's dominance could grow further. तो भाई देखिए जब पैसा और टोकन या कॉइन से निकल के कहीं ना कहीं तो जाएगा भाई, लोग जो crypto में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या इन्वेस्ट और crypto में रहना चाहते हैं तो वो इन्वेस्ट तो करेंगे, तो वो फिर इसी तरह के टोकन या कॉइन को देखेंगे जो उनके लिए बेनिफिट वाला हो। तो फिर बचा क्या, इथेरियम और आपका BTC जो आपकी सिक्योरिटी से अभी बाहर है। तो फिर इसीलिए जेपी मॉर्गन का ये मानना है, ये कहना है कि भाई देखिए इससे क्या होगा कि इथेरियम का डोमिनेंस बढ़ेगा क्योंकि और जगह से पैसा निकल के इथेरियम में आएगा। तो ये क्या हो रही है, एक तरह से जबरदस्ती हो रही है जो कहीं ना कहीं गलत है पूरे crypto के लिए। तो देखते हैं इस, तो ये क्या है, एक तरह से पूरी तरीके से SEC में gery gensler को टारगेट करना, तो अच्छी बात है, Gensler की छुट्टी होनी चाहिए। शिबाइनू वालों के लिए एक थोड़ी सी छोटी सी अपडेट है और वो ये है कि Shiba army warning, if you receive email link like the one below please ignore them, phishing attack. तो ये क्या है कि इस टाइप का आपके पास कोई लिंक है या ऐसा कुछ आता है तो आप उससे दूर रहें। ये सामने एक मेटा मास्क के चारों तरफ कुछ ये देख ली क्या है, तो इस टाइप का अगर कुछ भी आता है तो उसे आप बच के रहें क्योंकि वहाँ जो है आपसे कोई फोर्जरी, कोई धोखाधड़ी हो सकती है। तो Bank of China BOCI issue tokenized security on Ethereum in Hong Kong. देख लीजिए साहब, चाइना जो है एक कदम और आगे बढ़ गया है, यानी कि अब इथेरियम का इतना कद बढ़ गया है कि वो सिक्योरिटी के तौर पर भी यूज होगा, यानी कि blockchain. The first such transaction by a Chinese financial institution in Hong Kong according to the company. तो चाइना ने एक तरह से ये अच्छा काम कर दिया, यानी कि BOCI offered CHN 200 million, लगभग जो है 28 मिलियन डॉलर के आसपास बात बनती है ये, और structure note with Swiss banking giant US UBS underwriting the issue and placing with client in Asia Pacific.
The Bank of China invest banking arm BOCI issue tokenized security securities on Ethereum in Hong Kong according to the Monday press release. A Chinese financial institution issues tokenized securities on a public blockchain in Hong Kong. ये देख लीजिए साहब, अब इथेरियम की इतनी वैल्यू हो गई कि अब वो जो है एक तरह से सिक्योरिटी के तौर पर भी यूज किया जा रही है, टोकनाइज सिक्योरिटी के तौर पर वहां एक तरह से बैंक अब यूज कर रहा है, और वो भी चाइना। तो अब देखिए अमेरिका कहीं ना कहीं जो अमेरिका में चल रहा है उसका फायदा चाइना पूरी तरीके से उठा रहा है। मैंने आपको कल भी इस बात को कहा था कि कहीं ना कहीं चाइना यहाँ बाजी मार जाएगा। तो अब क्या है, अभी देखिए सब इनडायरेक्ट वे में हो रहा है, चाइना डायरेक्ट निकल के नहीं आ रहा है, लेकिन क्या है हांगकांग के जरिए चाइना कुछ ना कुछ crypto में कर रहा है और आगे बढ़ रहा है डे बाय डे, और यहाँ इसी बात का फायदा चाइना उठा रहा है। और जो अमेरिका में हो रहा है वो कुछ ना कुछ गलत चल रहा है, और कहीं ना कहीं अब उस पर चिंता भी हो रही कि भाई gery gensler रहेगा तब तक ये दिक्कत रहेगी, इसलिए Gensler को यहाँ से छुट्टी करो तभी बात बनेगी, वरना देखिए चाइना आगे निकल जाएगा। BTC आपका 25,956 पर अभी ट्रेड कर रहा है, वही आपका साइड में कोई मूवमेंट नहीं है, ना अप है ना डाउन है, क्योंकि मैंने आपसे कल एक शाम को वीडियो, एक जनरल वीडियो आपको दिया था कि साहब देखिए ये सबको तेरह तारीख का इंतजार है कि तेरह तारीख को आकर कई सारे वो कहते हैं कि छोटे छोटे बड़े बड़े इवेंट हैं, उनमें क्या होता है क्या निकल के आता है, वो चीज़ें जो है चल रही हैं। तो इसलिए मार्केट में कोई भी अभी मूवमेंट नहीं है, कोई भी ट्रेडर या इन्वेस्टर जो है अभी इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है, वो देखना चाह रहा है कि आखिर तेरह तारीख को क्या होता है, यानी कि यूएस का सीपीआई डाटा कितना आता है, या और भी जो कॉइन बेस का है एक डिसीजन वो कोर्ट में क्या होता है, फ्रीज करने वाला जो binance का है एसेट्स का उसका क्या होता है, तो वो सारी चीज़ें देखने के बाद ही जो है ये कुछ करना चाहते हैं जो भी है। तो इथेरियम देखिए अभी सत्रह सौ अड़तीस डॉलर पे चल रहा है, बीएनबी आपका दो सौ तीस डॉलर पे है, जो बीएनबी अभी थोड़ा सा स्टेबल हो गया है, कल आपका थोड़ा सा गिरा ज़्यादा था, दो सौ बाईस डॉलर तक भी गया था, दो सौ बीस तक, अभी जो है दो सौ तीस डॉलर पर है। तो यहाँ और बाकी देखिए किसी में कोई बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं है, कोई एक परसेंट डेढ़ परसेंट ऊपर है तो कोई आधा परसेंट एक परसेंट नीचे है। यहाँ सबसे ज़्यादा बुरी हालत अगर देखा जाए तो भाई देखिए शिबा इनु की हो रही है, मार्केट कैप शिबा इनु का डे बाई डे डिक्रीज हो रहा है, यानी कि 3.9 बिलियन डॉलर पर आ गया है, और रैंक तो आप देख ही रहे हैं अठारहवीं रैंक पर चल रहा है, और प्राइस आपका फाइव टाइम जीरो सिक्स की सीरीज चल रही है, जो कहीं ना कहीं शिबा इनु होल्डर के लिए निराशा का कारण हो सकती है। लेकिन और देखिए कुछ नहीं, आज थोड़ा सा आप इंतजार कीजिए, लेकिन जो भी है सामने आएगा निकल के, शाम तक का आपको इंतजार करना पड़ेगा। और मेन चीज़ यही है कि जो सबसे अच्छी खबर थी वो थी यूएस SEC चेयर यानी कि gery gensler का Fire का जाना, यानी उनको निकाल के बाहर कर देना। तो अच्छी बात है, हम तो चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी छुट्टी हो जाए और crypto में थोड़ी पॉजिटिविटी आए। होगा जैसा भी होगा न्यूज़ आप तक पहुंचती रहेगी। प्लस चैनल को जो है सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।